फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, अड़सठवीं bpsc के लिए paid Telegram daily target batch start कर दिया जा चुका है। डेली टारगेट बैच में देखिए डेली टारगेट्स और रिवीजन आपको इसमें करवाए जाएंगे। टारगेट के बाद बिहार स्पेशल सारा पीडीएफ यहाँ पे दिया जाएगा, चाहे हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी हो या करंट अफेयर्स हो, सब कुछ यहाँ मिल जाएगा। अलग अलग कोचिंग संस्थान इनके जो Practice Set मार्केट में आते हैं, लाइक आस्था परफेक्शन दृष्टि, तो जैसे जैसे मार्केट में इनके Practice Set आएंगे वो भी आपको यहाँ पे अवेलेबल करवाया जाएगा। हमारे हैंड रिटन नोट्स भी मिल जाएंगे और साथ ही साथ सारे सब्जेक्ट के जो इंपॉर्टेंट पीडीएफ है आपको हमारे ग्रुप में मिल जाएगा। यानी कि हमारे ग्रुप में आने के बाद आपको और कुछ भी करने की जरूरत नहीं, आपको सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल करवा दिया जाएगा। करंट अफेयर्स का भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ जो सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग व्हाट्सएप के ऊपर में आप लोग मैसेज करेंगे, पेमेंट डिटेल जान लेंगे और पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट भेजेंगे, फिर आपको ऐड कर लिया जाएगा ग्रुप के अंदर में। Hello everybody, welcome you all to Mission Competition. मैं राहुल आपसे स्वागत करता हूं। तो 68 bpsc के लिए Practice Set हमारे चैनल पर स्टार्ट किया जा चुका है। Crown Publication का कल हमने पहला Practice Set कंप्लीट करवा दिया है। आज आपके सामने मैं दूसरा Practice Set लेके हाजिर हूँ। I hope आपने कल वाला Practice Set डेफिनेटली देख लिया होगा, और नहीं देखा है कमेंट में उसका लिंक दिया गया है वीडियो का, उस प्लेलिस्ट को ही लिंक कर दिया गया है, आप जाके उस डायरेक्टली देख सकते हैं। आज जो हम लोग ये दूसरा Practice Set करने वाले हैं, इसका कट ऑफ ध्यान रखिएगा 98 मार्क्स इसका कट ऑफ रखा गया है। उम्मीद करता हूं आप सब इसको टच करेंगे, बेहतरीन परफॉर्म करेंगे। कमेंट करें, अपने इसको जरूर शेयर करिएगा। तो आज का हम लोग दूसरा Practice Set आज हम लोग यहाँ पे देखेंगे। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूँ, देखिए अगर आप लोग 68वीं bpsc के लिए तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल पे स्टार्ट किया जा चुका है टारगेट डेली टारगेट ग्रुप, ये टेलीग्राम के ऊपर में स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे सारे बिहार के जितने भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स हैं वो डाल दिए जा रहे हैं और अब करंट अफेयर्स के भी पीडीएफ यहाँ पे अपलोड हो रहे हैं। यानी कि अब जो ग्रुप है फुल फ्लेज में बिल्कुल ही ऑपरेट किया जा रहा है, सारे के सारे पीडीएफ यहाँ पे दिए जा रहे हैं। अगर आप लोग भी इसमें जुड़ना चाहते हैं फटाफट से व्हाट्सएप ऊपर आप लोग मैसेज करेंगे, किस नंबर पे, nine seven zero eight three five double one nine four. इस नंबर पर मैसेज करने के बाद आप लोग पेमेंट का डिटेल जान लीजिए। पेमेंट करने के बाद आप लोगों को ग्रुप में जोड़ लिया जाएगा। चलिए हम लोग आज सेट नंबर दो देखते हैं। इसको मैं करता हूँ जूम और यहाँ से हमारा जाता है सेट नंबर दो। सेट नंबर दो से पहला क्वेश्चन है, देखिएगा, उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से किनको आर्य संस्कृति का धूर समझा जाता था? तो उत्तर वैदिक काल में किसको आर्य संस्कृति का धूर समझा जाता था? ध्यान दीजिएगा, कुरु और पांचाल जो हैं इनको आर्य संस्कृति का धूर समझा जाता था, है ना। उत्तर वैदिक काल में आर्य जो है पंजाब से निकलकर गंगा यमुना, गंगा यमुना दोआब के अंतर्गत संपूर्ण उत्तर प्रदेश में ये फैल गए हुए थे। और विदेह माधव की कहानी के हिसाब से यहाँ पे ये लिखा गया है कि सदा नीरा यानी जो अब गंडक के नाम से जाना जाता है और विदर्भ तक इनका विस्तार था। क्लियर। नंबर दो देखिएगा, वह स्तूप स्थल जिसका संबंध भगवान बुद्ध के जीवन का जीवन की किसी घटना से नहीं रहा है वह कौन सा है? तो वो है सांची स्तूप। बी करेक्ट हो जाएगा। नंबर तीन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा आरंभिक जैन साहित्य का भाग नहीं है?
थेरी गाथा जो है आरंभिक जैन संहिता का जो है साहित्य का ये भाग नहीं है। थेरी गाथा बौद्ध साहित्य का जो है ये भाग है, ध्यान रखिएगा। चौथा, गौतम बुद्ध के समय का प्रसिद्ध वैद्य जीवक किसके दरबार से संबंधित था? ये संबंधित था देखिए बिंबिसार के दरबार से, ए करेक्ट हो जाएगा। नंबर पाँच देखते हैं, जिनके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह कौन है? ध्यान रखिएगा, अगर हम बात कर ले वो है विशाख दत्त। सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो विशाख दत्त, इनकी कृति है मुद्रा राक्षस और उसी में ही चंद्रगुप्त मौर्य का जो है वर्णन किया गया है। सिक्स, चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को किस वर्ष में हराया था? उसने देखिए 305 ईसा पूर्व में सेल्यूकस निकेटर को हराया था। क्लियर? नेक्स्ट देखिएगा नंबर सात, प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एक लिपि दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती है? ये लिपि है देखिए खरोष्टी लिपि, डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। खरोष्टी लिपि भारत में ये उत्तर पश्चिम क्षेत्र से प्रचलित हुआ था और इस क्षेत्र में पाए जाने वाला अभिलेख में इस लिपि का प्रयोग किया गया था। यह लिपि जो है दाएं से बाएं ओर लिखी जाती है और इस लिपि को पढ़ने का श्रेय मैसन, प्रिंसेप, नॉरिस, लैशन, इन सब जो हिस्टोरियंस हैं इनको दिया जाता है। नंबर आठ देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? इनमें से सही सुमेलित की अगर हम लोग बात कर ले, कौन सा देखिए सही सुमेलित है? ओके चलिए, हाँ जी, तो यहाँ पे कौन सा सही सुमेलित की बात कर ले तो देखिए Rajgir lion capital of Ashoka, ये एकदम करेक्टली मैच्ड है, तो हमारा सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, बाकी सारे मैच्ड इनमें नहीं है। नाइन देखिएगा, रजत सिक्के जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? तो प्रथम गुप्त शासक था देखिए चंद्रगुप्त सेकंड, चंद्रगुप्त द्वितीय। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। चंद्रगुप्त द्वितीय ने 388 में, कब? 388 ईस्वी के आसपास में रुद्र सिंह तृतीय को समाप्त किया था। शंकों पर विजय उसके जीवन की सबसे महत्वपूर्ण सफलताओं में से एक रहा था तब में, और इसी वजह से उसने सकारी यानी शकों का दुश्मन या सहशासक भी कहा जाने लगा। ध्यान रखिएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय ने शक मुद्राओं के आधार पर चांदी के सिक्के उत्कीर्ण करवाए और उन्हें शक राज्यों में प्रचलित भी करवाया था। क्लियर? चलिए भाई दस नंबर देखते हैं हम लोग। नगरों का क्रमिक पतन किस काल का एक महत्वपूर्ण विशेषता थी? तो ये विशेषता थी देखिए गुप्त काल की, है ना। नगरों का क्रमिक पतन जो है गुप्त काल की महत्वपूर्ण विशेषताओं में से रही है। इलेवन, समुद्रगुप्त की प्रयोग, सॉरी प्रयाग प्रशस्ति में कौशल के शासन कौशल के शासक का नाम क्या था? कौशल के शासक के नाम की बात कर ले तो महेंद्र नाम था, राइट। ध्यान रखिएगा, समुद्रगुप्त का जो प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख है उसमें जो है इलाहाबाद स्तंभ पर समुद्रगुप्त ने कुमारात तथा संधि विग्रह हरिसेन संस्कृत भाषा में चंपू शैली में अंकित ये नाम किया गया है। और समुद्रगुप्त महान ये विजेता थे, इन्होंने पांच चरणों में अपना विजय अभियान पूरा किया था, ध्यान रखिएगा, है ना। चलिए भाई, तो यहाँ पे अगर हम बात करें कौशल शासक कौन था तो महेंद्र था, जब इन्होंने ये लिखा है तो उसमें इन्होंने ये अंकित करवाया था। ट्वेल्व देखते हैं, चोल शासकों के शासनकाल में निम्नलिखित में से कौन सा वरीयतम उद्यान प्रशासन का कार्य देखता था? तो देखिए टोट्टा वरियम जो है ये उद्यान प्रशासन का कार्य देखता था। थर्टीन, कालिदास की साहित्यिक कृति कौन सी नहीं है? ये हो जाएगा देखिए मृच्छकटिकम, ये कालिदास की साहित्यिक कृतियों में से नहीं है, है ना। मृच्छकटिकम की रचना शूद्रक ने की है। फोर्टीन देखिएगा, किस सुल्तान के बारे में कहा जाता है कि उसने भूमि कर को उत्पादन के 50% यानी 50% तक कर दिया था? ये कहा जाता है अलाउद्दीन खिलजी के बारे में, बी करेक्ट होगा। फिफ्टीन, निम्नलिखित से किसने कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया था? इसमें योगदान किसने दिया था? अलाउद्दीन खिलजी ने दिया था। ध्यान दीजिएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक जो है इसने तो नींव ही रखी थी, इल्तुतमिश ने इसको पूरा करवाया था। और फिर फिरोज शाह तुगलक ने इल्तुतमिश जब कंप्लीट करवा लिया उसके काफ़ी सालों बाद फिरोज शाह तुगलक से ये कुछ नुकसान हो गया था, तो इसने ऊपर में दो मंजिलों का निर्माण और करवाया था। तो बेसिकली इन तीनों का योगदान है, अलाउद्दीन खिलजी का कोई योगदान नहीं है। सिक्सटीन, बाबर ने अपने बाबरनामा में किस हिंदू राज्य का उल्लेख किया? इसने देखिए मेवाड़ के राज्य का उल्लेख किया था बाबर ने अपनी बाबरनामा में। अच्छा, बाबर का जो अपना किताब है बाबरनामा जो लिखा था ये तुर्की भाषा में लिखा था और इसका टाइटल क्या था? तुजके बाबरी। क्लियर। सेवनटीन, मुमताज महल का असली नाम क्या था? इसका असली नाम था अर्जुमंद बानो बेगम, ठीक है, ए एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा हमारा। अठारह, सिख साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? अंतिम शासक था देखिए दिलीप सिंह, ए हमारा करेक्ट हो जाएगा, है ना। नाइनटीन देखते हैं, इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उप दीवान किसे बनाया था? तो ये उप दीवान इसने बनाया देखिए मोहम्मद रज़ा खां को, ठीक है ना। तो इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मोहम्मद रज़ा खां को उप दीवान बनाया था। बीस देखिएगा, निम्नलिखित से किसने निकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो ये प्रतिपादित किया था किसने? देखिए दादा भाई नौरोजी ने, ये हमारा यहाँ पे सही हो जाता है। इक्कीस, कूका आंदोलन को किसने संगठित किया था? इसको संगठित किया था गुरु राम सिंह जी ने। सी एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा हमारा यहाँ पे। नेक्स्ट है, 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया था? ये रद्द किया था लॉर्ड रिपन ने।
ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट 23, पिछड़े वर्गों का उत्थान किसका मुख्य कार्यक्रम था? ये मुख्य कार्यक्रम था पिछड़े वर्गों का उत्थान सत्यशोधक समाज का, बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 24, 24 में बोल रहा है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन गरमपंथियों के प्रभावाधीन कब आया? देखिएगा ये 1906 के बाद आया था, तब जाके 1907 में फिर सूरत विभाजन भी हुआ था। नेक्स्ट 25, बंग भंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ? बंग भंग के बाद स्वदेशी आंदोलन स्टार्ट हुआ था, बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है हमारा 26, जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से किसने इस्तीफा दे दिया था? तो इससे इस्तीफा दिया था देखिए शंकरन नायर जी ने, सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है 27, गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर कब हुए थे? इस पर हस्ताक्षर हुआ था 1931 में, ए हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा हमारा, ठीक है, 5 मार्च 1931 को, डेट भी याद रख लीजिए। नेक्स्ट 28, 1937 में संपन्न विधानसभा चुनाव में इंडियन नेशनल कांग्रेस को निम्न में से किस प्रांत में पूर्ण बहुमत नहीं मिला था? तो इसको पूर्ण बहुमत देखिए पंजाब में नहीं मिला था। मध्य प्रांत जो कि आज का मध्य प्रदेश है, बिहार और मद्रास, इन सब में इनको बिल्कुल ही पूर्ण बहुमत मिला था। 29, जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव पारित किया, कांग्रेस अध्यक्ष तब कौन थे? उसमें कांग्रेस के अध्यक्ष थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। बी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट है 30, कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? देखिएगा इसकी अध्यक्षता जो है sir P Lawrence, Pethick Lawrence के द्वारा कैबिनेट मिशन की जो है अध्यक्षता करी गई थी, राइट। 31 देखते हैं। देखिएगा लॉर्ड माउंटबेटन वायसराय के रूप में भारत आए थे कब? तो ये भारत आए थे भारतीय उपमहाद्वीप को विभाजित करने की विशेष हिदायतों के साथ। इनको इंग्लैंड से ही ये हिदायत दे के भेजा गया था कि आपको जाके वहाँ पे जो इंडियन कॉन्टिनेंट है उसको डिवाइड करना है। 32, स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि मंत्री कौन थे, यानी कानून मंत्री? तो वो थे बी आर अंबेडकर जी। बी हमारा करेक्ट हो जाए। बी आर अंबेडकर एक प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ और विधिवेता और समाज सुधारक भी थे। उन्होंने दलित बौद्ध आंदोलन को भी प्रेरित किया था और अस्पृश्यता के विरुद्ध आंदोलन भी चलाया था, ठीक है। और ध्यान रखिएगा वो स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि और न्याय मंत्री भी थे। 33, भारत सरकार अधिनियम 1935 ने समाप्त किया, क्या समाप्त किया? तो इसमें देखिए प्रांतों में द्वैध शासन को समाप्त किया, अब केंद्र में द्वैध शासन स्टार्ट हो गया। 34, फ्रंटियर गांधी का असली नाम क्या है? फ्रंटियर गांधी का जो असली नाम है वो है खान अब्दुल गफ्फार खान। 35, प्रिजन डायरी पुस्तक किसने लिखी है? इस बुक के राइटर हैं जेपी यानी जयप्रकाश नारायण।
थर्टी सिक्स, रोहतांग दर्रा अवस्थित है। देखिए रोहतांग दर्रा जो है ये अवस्थित है हिमाचल प्रदेश में, ए एब्सोल्यूट करेक्ट हमारा हो जाएगा। थर्टी सेवन देखते हैं हम लोग, पश्चिमी घाट की नदियां डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं, वे छोटो छोटे मार्ग से तीव्र गति से कड़ी या कठोर चट्टानों से ऊपर से होकर प्रभावित होती हैं, प्रवाहित होती हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा देखिए ऑप्शन नंबर ए हमारा हो जाएगा। ए और आर दोनों सही है और आर जो है ए का सही व्याख्या कर रहा है, ठीक है। चलिए थर्टी एट, निम्नलिखित में से कौन यहाँ पे करेक्ट नहीं है? देखिएगा अगर हम इसकी बात कर लें, भारत में सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला राज्य गुजरात है, ये यहाँ पे स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। तो सी को छोड़ के सारे के सारे यहाँ पे करेक्ट हैं। अच्छा, अब इसका हम एक्सप्लेन नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ ये काफ़ी फेमस क्वेश्चन है, काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है, तो इसका हम आंसर आप लोग जरूर चाहें कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना है कि भारत में सर्वाधिक लंबी सीमा किस राज्य की है। थर्टी नाइन देखते हैं हम लोग, सूची एक को सूची दो से मिलान करना है यहाँ पे, ठीक है ना। चलिए भाई थर्टी नाइन देखिएगा, थर्टी नाइन में अगर हम बात कर ले अत्रा रत्नागिरी, तो ये हो जाएगा हमारा, अगर हम बात कर ले किससे, तो ये रिलेटेड हो जाएगा देखिएगा महाराष्ट्र से। कुडापुर ये रिलेटेड हो जाएगा कर्नाटका से। पिचवरम ये रिलेटेड हो जाएगा अगर हम बात कर लें तमिलनाडु से, और वेम्बनाड केरल से रिलेटेड हो जाएगा। सही कूट हमारा यहाँ बैठता है कौन, तो डी वाला जो है हमारा कूट यहाँ पे एब्सोल्यूट मैच कर जाता है। आगे बढ़ते हैं, चालीस देखिएगा, चंबल नदी पर कौन सा बांध निर्मित है? चंबल नदी के ऊपर अगर हम बात कर लें, देखिए गांधी सागर बांध जो है चंबल नदी के ऊपर में यहाँ पे निर्मित है। इसकी जो लंबाई की बात कर ले एक हज़ार चौबीस किलोमीटर जो है इसकी टोटल लंबाई है। इकतालीस, नीति दर्रा किस राज्य में है? नीति दर्रा जो है ध्यान रखिएगा ये उत्तराखंड में है। सी हमारा यहाँ पे सही होगा। बयालीस देखिएगा, यहाँ पे मैप दिया गया है, मानचित्र के स्थान से जहाँ जहाँ पॉइंट यहाँ डॉट जो दिया गया ए बी सी डी, ये बताना है कि ये कहाँ है, ठीक है, और ये किस लिए डॉट दिया गया है बेसिकली अपने को ये बताना है। तो हमारा बयालीस का जो हम देखेंगे अगर हम लोग करेक्ट आंसर देखिएगा, सबसे पहले तो देखिए बयालीस का जो हो जाएगा हमारा केंद्रीय औषधि अनुसंधान हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमारा जो हो जाएगा ये चार से रिलेटेड हो जाएगा केंद्रीय अनुसंधान। उसके बाद हमारा यहाँ पे हो जाएगा राष्ट्रीय मानचित्र और विषयक मानचित्र संगठन, ये जो तीसरा नंबर जो डॉट है ये हो जाएगा। उसके बाद ध्यान दीजिएगा अगर हम लोग बात कर लेते हैं राष्ट्रीय समुद्री प्रौद्योगिकी संस्थान दो नंबर डॉट यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद ध्यान दीजिएगा डी जो है सिक्स नंबर पे हो जाएगा शीतोष्ण वन अनुसंधान केंद्र, तो डी यहाँ पे हमारा सिक्स नंबर डॉट पे आ जाएगा, ये रहा सिक्स नंबर डॉट, यहाँ पे डी हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए हमारा सही ए वाला हो जाएगा। ये थोड़ा सा टफ क्वेश्चन था और out of the league question था, अगर समझ भी नहीं आए पीडीएफ एक बार आप लोग ध्यान से देखिएगा, पीडीएफ जब आपको मिल जाएगा वहाँ से आपको ये चीज़ें ज़्यादा बेहतर क्लियर होंगी, ठीक है। 43 हुगली निम्न में से कहाँ पाया जाता है? ध्यान दीजिएगा हुगली की बात कर लें, ये पाया जाता है दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान में। 44 ब्लू मून परिघटना होती है, ओके, तो ब्लू मून परिघटना की अगर हम लोग बात कर लें, ओके चलिए, ब्लू मून परिघटना कब होती है? तो 44 का जो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा, जब एक ही कैलेंडर वर्ष में तीन बार एक ही माह में दो पूर्णिमाएं हो जाएं तो उसको हम लोग ब्लू मून की घटना बोलते हैं, ठीक है। 45 देखिएगा, ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत कहाँ स्थित है? तो ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत की बात कर लें, यह है जर्मनी के अंदर में। 46 जिस महासागर से सारगोसो संबंधित है वह कौन सा है? तो सारगोसो जिस महासागर से संबंधित है उस महासागर की हम लोग बात कर लें वो हो जाएगा देखिए उत्तरी अटलांटिक महासागर। आगे बढ़ते हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 47, संसार का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? संसार का देखिएगा सबसे ऊंचा जलप्रपात की अगर हम लोग बात कर लें वो है साल्टो एंजेल। तो एंजेल जलप्रपात जो है ये सबसे ऊंचा जलप्रपात है जो कि दक्षिणी अमेरिका के देश वेनेजुएला के कनोमा नेशनल पार्क रियो कनोडो नदी पर ये स्थित है। ओके, 48 देखिएगा, कथन ए बोल रहा है, यहाँ स्टेटमेंट अजम्पशन वाला है, वायुमंडल अधिकांश ऊष्मा परोक्ष रूप से सूर्य से तथा प्रत्यक्ष रूप से पृथ्वी से धरातल से प्राप्त करती है। कारण है पृथ्वी धरातल पर लघु सौर लघु तरंगें पार्थिव ऊर्जा की लंबी तरंगों में परिवर्तित होती हैं। अब यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 48 का, वो हो जाएगा ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है, तो दोनों स्टेटमेंट सही है, ए करेक्ट हो जाएगा। 49 निम्नलिखित से कौन सा सही है? सही कौन सा है इनमें से? इनमें से सही की बात कर लें, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, भू, भूमध्य सागरीय क्षेत्र में शीतोष्ण में अधिक वर्षा होती है तथा ग्रीष्मकाल शुष्क होती है, है ना। तो हमारा जो है ये वाला तो स्टेटमेंट सही हो जाएगा, पहले ध्यान रखिएगा। तो क्या है, मध्यवर्ती भाग में जो है क्षेत्र में वर्ष भर उच्च तापमान, उच्च आर्द्रता और उच्च वर्षा होती है और यहाँ ऋतुएं नहीं पाई जाती हैं, वह वर्षा, वर्ष भर एक ही प्रकार की जलवायु स्थित रहती है। तो यहाँ ई हो जाएगा गाइस, सारे के सारे स्टेटमेंट जो है यहाँ पे सही हो जाएंगे। 50 नंबर देखिएगा, 50 में क्या बोल रहा है, संसार में उत्तरी अटलांटिक नौ परिवहन मार्ग सबसे अधिक व्यस्त समुद्री मार्ग और उसका दूसरा है कारण, वह संसार के दो मुख्य औद्योगिक क्षेत्रों को जोड़ता है। उपरोक्त वक्तव्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पे सही है? सही की बात कर लें, ध्यान रखिएगा ए हमारा सही हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है और आर ए का सही व्याख्या करता है। इक्यावन, पीटर ने पच्चीस सौ रुपये का निवेश करके एक व्यवसाय शुरू किया। आठ महीने बाद सैम तीस हज़ार की पूंजी के साथ उसमें शामिल हुआ। दो वर्ष बाद उसने अठारह हज़ार रुपये लाभ कमाया और लाभ में पीटर की हिस्सेदारी क्या होगी? यहाँ पे मैथ के कुछ क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं, आप लोग इसका ज़रूर से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और आंसर ज़रूर ज़रूर सॉल्व कीजिएगा। मैं इसका आंसर बस बताते चलूँगा। चलिए, तो 51 का जो करेक्ट हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, पंद्रह सौ रुपया। ठीक है, तिरपन देखिएगा, ए और बी किसी काम को बारह दिन में करते हैं, बी सी पंद्रह दिन में करेगा, ए बी सी तीनों मिलकर कितने दिन में करेगा? तो ए बी सी तीनों मिलकर अगर हम बात कर लेते हैं, ये लोग करेगा तीनों मिलके कितने दिन में? तो दस दिन के अंदर में। ठीक है, 54 का देखिए करेक्ट आंसर क्या होगा? 54 का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ए। 55, 6 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले ठोस बेलन का आयतन दो सौ इकतीस सेंटीमीटर क्यूब है, तो बेलन की त्रिज्या क्या होगी? इसकी त्रिज्या की बात कर लें 3.5 सेंटीमीटर हो जाएगी। 56, दो संख्याएं सेवन इस टू इलेवन के अनुपात में यदि उनका एच सी एफ अट्ठाईस है तो दोनों संख्याओं का योग क्या होगा? इन दोनों संख्याओं के योग की बात कर लेते हैं, इनका योग हो जाएगा 504। सत्तावन, एक कार सात घंटे में यात्रा पूरी करती है या आधी दूरी को 40 किलोमीटर घंटे और शेष दूरी को 60 किलोमीटर घंटे की गति से तय करती है। तय की गई कुल दूरी क्या है? इसे कुल दूरी की बात कर ले, देखिए 336 किलोमीटर हो जाएगा। 58 देखते हैं, निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक क्या है? इन आंकड़ों का बहुलक की बात कर ले, देखिए इनका बहुलक हो जाएगा सेवन। 59 देखिएगा, 100 छात्रों की कक्षा में 50 छात्र गणित के में उत्तीर्ण होते हैं और 70 अंग्रेजी में उत्तीर्ण होते हैं, 5 छात्र गणित और अंग्रेजी दोनों में उत्तीर्ण होते हैं। दोनों विषय में कितने छात्र उत्तीर्ण होते हैं? दोनों विषयों में छात्रों की संख्या हो जाएगी कितनी? 25, डी करेक्ट हो जाएगा। 60 देखिएगा, आव्यूह का पाँच बट्टे सात दो बट्टा तीन प्रतिलोम, तो 60 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। 60 का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सी वाला। ठीक है, देखिए सी वाला हमारा करेक्ट हो जाएगा। 61, निम्नांकित में से कौन सा वायुमंडल के ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई है? तो ये है देखिए डॉब्सन यूनिट या डॉब्सन इकाई से हम लोग नापते हैं, राइट। बासठ देखिए, 40 डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल में कितना होगा? 40 डिग्री सेल्सियस का जो मान है फ़ारेनहाइट स्केल में अगर हम बात कर लें 104 डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाएगा, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब देखिए तिरसठ नंबर, यदि पृथ्वी और सूर्य की दूरी जो है उसके स्थान पर दोगुनी होती तो सूर्य द्वारा पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल जो पड़ता है वह कितना होता? तब वो जो है अब जितना है उसका चौथा भाग हो जाता। ठीक है, आधा से भी आधा।
चौंसठ देखिएगा, समुद्र में प्लवन करते हुए आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह के ऊपर होता है? देखिएगा समुद्र की सतह के ऊपर जो है इसका एक बट्टा नौ भाग तैरता रहता है, है ना। 65, जब दो समानांतर समतल दर्पण के बीच कोई वस्तु रख दी जाती है तो बनने वाला प्रतिबिंब की संख्या क्या होगी? देखिए वो जो संख्या है वो अनंत बनेगी, डी करेक्ट होगा। 66 देखिए, साफ मेघ रहित रातों की तुलना में मेघाच्छन्न रातें अपेक्षाकृत गर्म होती हैं, इसका रीज़न क्या है? इसका जो मेन रीज़न है वो है पृथ्वी से छोड़ी गई जो गर्मी होती है, ऊष्मा होती है, वो परिवर्तित करते हैं, दैट्स वाई ऐसा होता है, ठीक है। वो बाहर निकलती नहीं है, रिफ्लेक्ट होकर वापस पृथ्वी पे ही आती है, तो इसलिए और वो गर्म हो जाता है। 67, एक किलोवाट घंटा का मान कितना होता है? तो एक किलोवाट घंटा की मान जो है देखिए 3.6 point six into ten to power six joule होता है। 68, एक कंप्यूटर की स्मृति सामान्य तौर पर किलोबाइट अथवा मेगाबाइट के रूप में व्यक्त की जाती है। एक बाइट बना होता है कितने का? तो देखिए एक बाइट का जो मान होता है वो होता है आठ द्वितीय आधारी अंकों का, ठीक है, एट बाइनरी नंबर्स का होता है ये। 69, निम्नांकित में से हंसा टू किसका नाम है? हंसा टू जो अगर हम बात कर ले, देखिए ये एक प्रशिक्षण यान है हंसा टू, ठीक है, तो हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए सत्तर नंबर देखते हैं हम लोग यहाँ से। कार्बन नैनो ट्यूबों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? इनमें सत्य कथन की बात कर लें, कार्बन नैनो ट्यूब जैव निम्नीकरण होती है, तो हमारा ये वाला सत्य हो जाएगा, डी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट है सेवेंटी वन, जिस तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन हो, उस तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? उस तत्व की द्रव्यमान संख्या की बात कर ले, देखिए चार हो जाएगी, बी करेक्ट होगा। सेवेंटी टू देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? इनमें सही कथन की बात कर लें, ओके, तो कैल्शियम कार्बोनेट दंत पेस्ट का एक अवयव होता है, यहाँ पे ये वाला स्टेटमेंट एकदम सही बैठता है, तो हमारा बी सही हो जाएगा। सेवेंटी थ्री देखते हैं, निम्नलिखित तत्वों में से कौन सर्वाधिक यौगिक निर्माण करता है? इनमें सबसे ज़्यादा यौगिक निर्माण कौन करता है? तो कार्बन करता है, बी करेक्ट होगा। सेवेंटी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा एक लवण सागर में सर्वाधिक पाया जाता है? तो सागर में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला लवण है वो है सोडियम क्लोराइड, बी करेक्ट हो जाएगा। नीला थोथा क्या होता है या क्या है? नीला थोथा देखिए कॉपर सल्फेट को हम लोग बोलते हैं, तो ए करेक्ट होगा। 76, फोटोग्राफी में कौन सा अम्ल प्रयोग किया जाता है? तो फोटोग्राफी में जो अम्ल यूज़ होता है वो है देखिए ऑक्सैलिक एसिड या ऑक्सैलिक अम्ल हम लोग इसको बोलते हैं, बी करेक्ट होगा। 77 देखते हैं, निम्नलिखित में से मुख्यतः किसके लिए सीटेन संख्या गुणता प्रचलन के रूप में प्रयुक्त होता है? देखिए सीटेन संख्या जो है ये डीजल के जो है प्योरिटी को नापने के लिए यूज़ होता है, ठीक है, तो हमारा जो है सी यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट देखते हैं 78, 78 ध्यान दीजिए क्या बोल रहा है, बाजार में बिकने वाले एस्पर्टेम कृत्रिम मधुरक है, यह अमीनो अम्लों से बना होता है और अन्य अमीनो अम्ल के समान ही कैलोरी प्रदान करता है, फिर भी यह भोज्य पदार्थों में कम कैलोरी मधुरक के रूप में इस्तेमाल होता है। इसके इस्तेमाल का क्या आधार है? इसके इस्तेमाल का जो बेस अगर हम लोग बात कर ले, क्या बेस है, क्या आधार है, तो इसका जो इस्तेमाल का जो आधार होता है वो होता है स्पर्ट एस्पार्टेम सामान्य चीनी से कई गुना अधिक मीठा होता है, अतः थोड़े से एस्पार्टेम में बने भोज्य पदार्थ ऑक्सीकृत होने पर कम कैलोरी प्रदान करते हैं। तो हमारा डी यहाँ पे सही हो जाएगा। 79 देखिएगा, शुष्क धुलाई में किसका प्रयोग होता है? शुष्क धुलाई में इसमें यूज होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड का, डी करेक्ट होगा। 80 देखिएगा, सूची को सूची दो से यहाँ पे मिलान करना है, ठीक है ना। चलिए भाई मिलान किया जाए। ओके, तो यहाँ पे जो है फ्रेऑन हो जाएगा, ये प्रशीतक हो जाएगा फ्रेऑन, ठीक। उसके बाद यहाँ क्या बोल रहा है, टेट्रा एथिलीन लेड, ये हो जाएगा एंटीनॉक एजेंट हो जाएगा, ठीक है, एंटीनॉक एजेंट हो जाएगा। बेंजोइक हेक्साक्लोराइड ये हो जाएगा कीटनाशक एक हो जाएगा, ठीक है, और कार्बन टेट्राक्लोराइड ये अग्निशामक हो जाएगा। सही कूट हमारा डी वाला बैठता है। चलिए भाई 81 देखते हैं हम लोग क्या बोल रहा है। जैव विकास संदर्भ में सांपों में अंगों का लोप होने का स्पष्ट किया जाता है, तो ये स्पष्ट किया जाता है अंगों का उपयोग तथा अनुपयोग किए जाने से, ठीक है, ए हमारा यहाँ सही हो जाएगा। 82 देखिएगा, नेस्कापिन किससे प्राप्त होता है? तो नेस्कापिन जो है ये प्राप्त होता है पोस्ता यानी पॉपी से, ठीक है, ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलिए भाई 83 देखते हैं, प्रतिवर्ती क्रिया यानी रिफ्लेक्स एक्शन का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? देखिए इस सब का जो नियंत्रण होता है वो होता है हमारा स्पाइनल कॉर्ड से, यानी मेरुरज्जु से, कशेरुक रज्जु इसको हम लोग बोलते हैं। सी करेक्ट होगा। 84 निम्नलिखित में कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को एथेनॉल में परिवर्तित करने को प्रेरित करता है? तो ये प्रेरित करता है जाइमेज, ठीक है, ग्लूकोज को एथेनॉल में जो है चेंज करने को परिवर्तित करता है जाइमेज। 85 जिस विटामिन में कोबाल्ट होता है वह कौन सा है? देखिएगा वो विटामिन है बी ट्वेल्व, डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट हमारा 86 इंसुलिन का उत्पादन किया जाता है। इंसुलिन का उत्पादन कैसे होता है? इसका उत्पादन होता है आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस के द्वारा, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। 87 भारत में जन्मे प्रत्येक 200 शिशुओं में एक अतिसार से मर जाता है, जिसका रीज़न क्या है? तो अतिसार से मरने का रीज़न होता है रोटा वायरस, इसी वजह से अतिसार होता है जिस वजह से वो बच्चा मर जाता है। 88 छिछले हैंडपंप से पानी पीने वाले लोगों को नीचे लिखे सभी रंगों के होने का संभावना है सिवाय, सभी रोगों के होने का संभावना है। मैंने रंग पढ़ दिया, माफ़ कीजिएगा। देखिए उनको जो है ना फ्लोरोसिस छोड़ के बाकी सारी बीमारियां इनमें से हो सकता है, कॉलरा, टाइफाइड, जॉन्डिस, ये सब हो सकता है। 89 कोलेस्ट्रॉल क्या है? देखिए कोलेस्ट्रॉल जो है अगर हम बात कर लें, जंतु जो है वसा में उपस्थित वसीय अल्कोहल को हम लोग कोलेस्ट्रॉल कहते हैं, सी करेक्ट होगा। 90 भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत राज्य सूची में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख है? देखिए इसके अंतर्गत जो उल्लेख है अगर हम बात कर ले, देखिए रेलवे पुलिस का इसमें उल्लेख है, तो सी हमारा यहाँ पे सही हो जाता है। 91 देखिएगा क्या है, विधि और स्वाधीनता के बीच सबसे उपयुक्त संबंधों को निम्नलिखित में से कौन प्रतिबिंबित करता है? तो इनमें जो प्रतिबिंबित करता है कौन? देखिए यदि विधि नहीं है तो स्वाधीनता भी नहीं होगी, तो बी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा, राइट। चलिए 92 देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित से कौन सा संविधान के अनुच्छेद 3 के तहत संसद के एक कानून द्वारा संभव नहीं है? तो इनमें जो संभव नहीं है, नए राज्यों का गठन, ये संभव नहीं है, तो हमारा ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। 93 देखिएगा, निम्नलिखित में किसके द्वारा संपत्ति के मूल अधिकार का लोप किया जाता है, लोप किया गया है? तो इसका जो लोप किया गया है वो है संविधान का 44वां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा। सी हमारा करेक्ट हो जाता है, ठीक है, क्लियर। चलिए भाई अब ये 301 के तहत कानूनी अधिकार बन गया है। 94 भारत के कल्याणकारी राज्य होने का विचार पाया जाता है, ये विचार पाया जाता है मौलिक कर्तव्यों में, डी करेक्ट हो जाएगा। 95 हम लोग देखते हैं, भारतीय संसद का संयुक्त अधिवेशन निम्नलिखित में से कौन एक बुला सकता है? देखिए इनका संयुक्त अधिवेशन बुला सकते हैं राष्ट्रपति साहब और इसकी अध्यक्षता करेंगे लोकसभा के अध्यक्ष, ठीक है। 96 भारत के उपराष्ट्रपति निर्वाचन एक निर्वाचक गण द्वारा किया जाता है जिसका सदस्य होते हैं, तो इसके सदस्य होते हैं संसद दोनों सदनों के सभी सदस्य। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग 97 की ओर। भारत की संसद संबंध में निम्नलिखित से कौन सा कथन सही नहीं है? इनमें सही कथन की बात कर ले जो नहीं है वो है मंत्रिमंडल की सदस्यता निम्न सदन तक सीमित होती है, तो हमारा सी यहाँ पे करेक्ट होगा। 98 देखते हैं, 1971 का संशोधन महालेखा नियंत्रक के कर्तव्य शक्तियों और सेवा स्थिति अधिनियम लेखन और लेखा प्रशिक्षण को पृथक करता है। सीएजी को लेखों की तैयारी के उत्तरदायित्व से मुक्ति देता है। यह संशोधन किया गया, देखिएगा यह संशोधन कब किया गया, तो ये किया गया है 1976 के अंदर में, बी सही हो जाएगा। 99 देखिएगा, संघीय क्षेत्रों को प्रतिनिधित्व प्राप्त है, इनको प्रतिनिधित्व प्राप्त है संसद दोनों सदनों में, सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है 100, वह कौन राष्ट्रवादी नेता था जो 1925 में केंद्रीय विधानसभा का अध्यक्ष स्पीकर चुना गया था? वो नेता थे विट्ठल भाई पटेल जी, बी करेक्ट होगा। 101 निम्नलिखित में से कौन एक संघीय बजट की तैयारी और उसे संसद में पेश करने के लिए उत्तरदायी है? तो ये उत्तरदायी हैं आर्थिक कार्य विभाग, बी करेक्ट हो जाएगा।
102, भारत के किस राज्य में सबसे पहले महिला मुख्यमंत्री हुई थी? तो ये हुई थी देखिए उत्तर प्रदेश में, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले यहीं पे महिला मुख्यमंत्री हुई थी, ठीक है, उनका नाम था सुचेता कृपलानी। किस साल में? उन्नीस सौ तिरसठ में जो है वो यहाँ की मुख्यमंत्री बनी थी। हंड्रेड, हंड्रेड एंड तीन, निम्नलिखित में से किस संविधान अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति मूल अधिकारों के कार्यान्वयन को स्थगित कर सकते हैं? अनुच्छेद 20 से व 21 के अतिरिक्त। तो अतिरिक्त की बात कर ले तो वो है अनुच्छेद तीन सौ उनसठ, बी करेक्ट होगा। 104 देखते हैं, निम्नलिखित से कौन सा भाषा संविधान की आठवीं सूची में नहीं है? तो ये आठवीं सूची में कौन नहीं है? तो देखिए भोजपुरी नहीं है, नेपाली, उर्दू, कोंकणी है। नेक्स्ट है 105, भारत के पहले उपग्रह बैलिस्टिक मिसाइल ट्रैकिंग जहाज का नाम क्या है? तो इसका नाम की अगर हम बात कर ले वो है ध्रुव, ए करेक्ट होगा। 106, सार्क के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? इसके बारे में जो सत्य कथन की बात कर ले जो नहीं है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में बांग्लादेश में हुई थी, ये वाला स्टेटमेंट गड़बड़ है। सार्क का स्थापना उन्नीस सौ पचासी में बांग्लादेश में हुआ था, ठीक है, उन्नीस सौ चौंसठ में नहीं, ठीक है ना। चलिए 107 देखते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष अकाउंटिंग ईयर कब से कब तक का होता है? ये होता है 1 जुलाई से 30 जून, सी करेक्ट हमारा हो जाएगा। 108 देखते हैं हम लोग, जीआई टैग की समय सीमा क्या होती है? देखिए जीआई टैग जो मिलता है उसकी समय सीमा होती है 10 सालों की, ये करेक्ट होगा। 109 आभूषण ज्वेलरी उदाहरण है, देखिएगा ज्वेलरी जो है उदाहरण है वित्तीय पूंजी का, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है 110, किस देश ने ताइवान के पास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास आयोजित किया है? तो ये किया है देखिए चाइना ने। तो चाइना ने ताइवान के पास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास आयोजित करा है। सीएसआईआर की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? तो इसकी पहली महिला महानिदेशक बनी है न-, नलथम्बी काइलसेल्वी, सी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। 112, भारत में हर साल अगस्त क्रांति किस तिथि को मनाया जाता है? तो भारत में हर साल अगस्त क्रांति जो है इसकी अगर हम बात कर लें ये मनाया जाता है 8 अगस्त के दिन, सी करेक्ट होगा। 113, ओएनडीसी ने संस्थानों के कार्यों का समन्वय के लिए किस नियामक निकाय के साथ समझौता ज्ञापन में हस्ताक्षर किया है? तो उन्होंने यह हस्ताक्षर किया है एसबीआई के साथ, बी करेक्ट हो जाएगा। 114, किस भारतीय कंपनी ने गुजरात में भारत का और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट बनाने की घोषणा करी है? तो ये घोषणा किया है रिलायंस इंडस्ट्रीज ने, ए करेक्ट होगा। 115, इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय का 8 सितंबर 2022 को निधन हो गया। उन्होंने कितने वर्षों तक शासन किया? देखिएगा उन्होंने जो शासन किया है अगर हम बात कर लें 70 वर्ष और 7 महीने तक, बी हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 116, अंतर्राष्ट्रीय स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है?
तो ये अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस हर साल 8 सितंबर को मनाया जाता है, ए करेक्ट हो जाएगा, है ना। 117, भारत का कौन सा राज्य पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 की मेज़बानी करेगा? तो इसकी मेज़बानी करेगा उड़ीसा, ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 118 देखिएगा, वर्ष 2023 में ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो इसकी अध्यक्षता करेगा देखिए साउथ अफ्रीका, तो हमारा बी यहाँ पे एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा, राइट। 119 देखते हैं, नेक्स्ट हमारा 119, किस राज्य सरकार ने मवेशी नियंत्रण विधेयक को वापस लेने का निर्णय लिया है? तो ये निर्णय लिया है गुजरात गवर्नमेंट ने, सी करेक्ट होगा। 120, भारतीय रिजर्व बैंक ने निम्नलिखित में से किस सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? तो ये सहकारी बैंक है लक्ष्मी सहकारी बैंक, ए करेक्ट होगा। 121, यूपीआई लाइट भुगतान लेन देन की ऊपरी सीमा क्या है? तो यूपीआई लाइट भुगतान लेन देन की जो ऊपरी सीमा है वो है दो सौ रुपये तक, ए करेक्ट होगा। 100, भारतीय खेल प्राधिकरण साई और एनटीपीसी द्वारा संयुक्त रूप से निर्मित वाटर स्पोर्ट्स सेंटर का हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में उद्घाटन किया गया है? इसका उद्घाटन हुआ है कहाँ? हिमाचल प्रदेश में, बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखिएगा 123, किस संस्थान ने पॉवर्टी एंड शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी 2022 रिपोर्ट जारी की है? ये रिपोर्ट जारी किया है वर्ल्ड बैंक ने, ए हमारा यहाँ पे करेक्ट होगा। 124, यूनिसेफ की हालिया रिपोर्ट के अनुसार किस दक्षिणी एवं पूर्व एशियाई देश में 10 लाख से अधिक लोग विस्थापित हुए हैं? तो देखिए म्यांमार के अंदर में हुए हैं, डी हमारा करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए भाई 125, पहली बार किस सशस्त्र बल के जरिए, किस सशस्त्र बल के लिए अधिकारियों के लिए हथियार प्रणाली शाखा को मंजूरी दी गई है? ये दिया गया देखिए भारतीय वायुसेना के लिए, ए करेक्ट हो जाएगा। 106 क्या बोल रहा है, संयुक्त राष्ट्र हर साल किस महीने में निरस्त्रीकरण सप्ताह डिसआर्ममेंट वीक मनाता है? तो ये लोग मनाते हैं अक्टूबर के महीने में, ए करेक्ट हो जाएगा। 127, किस राज्य ने अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण को बढ़ाकर 17% से 7% करने के लिए एक अध्यादेश पारित किया है? ये पारित किया है देखिए कर्नाटका ने, ये करेक्ट होगा। 128, किस देश ने अनुवांशिक रूप से संशोधित भारतीय सरसों की प्रजाति ब्रैसिका जंकिया की व्यावसायिक खेती को मंजूरी दी है? तो इस व्यावसायिक खेती को मंजूरी किसने दी है अगर उसकी हम बात कर लें, ठीक है, तो 128 का करेक्ट हमारा आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया ने। 129, विश्व पोलियो दिवस 2022 की थीम क्या है? इसकी थीम है a healthier future for mothers and children, A correct होगा।
नेक्स्ट है हमारा 130, कौन सा देश conference of parties to cities का मेजबान है? तो इसका मेजबान है पनामा, बी करेक्ट होगा। 131, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स के अनुसार जलवायु शमन में कौन सा देश सबसे आगे है? इसमें सबसे आगे है डेनमार्क, बी करेक्ट होगा। 132 देखिए, कौन सा भारतीय सशस्त्र बल प्रस्थान संचारित अभ्यास आयोजित करता है? तो ये कौन आयोजित करता है? भारतीय नौसेना, सी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। 133, नो मनी फॉर टेरर सम्मे, सम्मेलन का मेजबान कौन सा देश है? इसका जो मेजबान देश है वो है इंडिया, ए करेक्ट होगा। 134, कोविड वैक्सीनेशन के द्वितीय डोज में बिहार का कौन सा ज़िला प्रथम स्थान पर रहा है? तो इसमें प्रथम स्थान पर जिला रहा है वो है देखिए पूर्वी चंपारण, डी करेक्ट होगा। 135, विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ये मनाया जाता है हर साल 2 अप्रैल के दिन, डी करेक्ट होगा। 136, भारतीय हॉकी टीम ने 41 साल बाद किस देश को हराकर टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीत लिया? तो इन्होंने हराया था किसको? जर्मनी को, बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट 137, पटना में 1923 के नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? इसका नेतृत्व किया था अंबिका कांत सिंह जी ने, बी करेक्ट होगा। 138, बिहार से सबसे पहले किस व्यक्ति को भारत रत्न मिला था? तो सबसे पहले भारत रत्न मिला था अगर हम बात कर ले बिहार से, ठीक है, डॉक्टर विद्याचंद्र रॉय जी को, डी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। तो विद्याचंद्र रॉय एक महान विभूति थे और एक वरिष्ठ चिकित्सक भी, शिक्षा शास्त्री, स्वतंत्रता सेनानी सब थे, ठीक है। और इन्होंने आज़ादी का जो के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और उसी वजह से इनको ये मिला था। 139, स्मार्ट सिटी मिशन के तहत बिहार के कितने शहर को चुना गया है? तो बिहार के देखिएगा कुल 4 शहरों को चुना गया है, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, पटना, भागलपुर, बिहार शरीफ और मुजफ्फरपुर को। नेक्स्ट 140 देखिएगा, बिहार के उत्तर पश्चिम में स्थित पहाड़ियाँ जिसे शिवालिक श्रृंखला भी कहा जाता है, जो है एक, देखिए शिवालिक श्रृंखला जो है एक नवीन मोड़दार पर्वत का एक रूप है, सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट 141, ऋतु शीत ऋतु में साइबेरियन पक्षियों के प्रवास स्थल के लिए प्रसिद्ध है, तो इनके प्रवास स्थल के लिए प्रसिद्ध है वो है कांवर पक्षी अभयारण्य, बी करेक्ट हो जाएगा। यह पक्षी अभयारण्य बिहार के बेगूसराय में है, ठीक है, और इस अभयारण्य की स्थापना 1989 में करी गई थी। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं हम लोग। 142, बिहार का प्रथम राष्ट्रीय महाविद्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो ये स्थापित किया गया था पटना के अंदर में, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। मोहम्मद फजलुल रहमान और राजेंद्र प्रसाद ने बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय की स्थापना की थी, ठीक है। अब देखिए 143, रेड डाटा बुक कौन प्रकाशित करता है?
तो रेड डाटा बुक जो है ये प्रकाशित करता है International Union for the Conservation of Nature and Nature. तो हमारा डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो 144 देखते हैं हम लोग। राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का प्रमुख कौन होता है? तो इसका प्रमुख होता है मुख्यमंत्री साहब, डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट 145, बिहार में लोहा सिंह के नाम से प्रसिद्ध साहित्यकार का वास्तविक नाम निम्न में से क्या था? तो उनका ओरिजिनल जो नेम था वो था रामेश्वर सिंह कश्यप। इनका जो है पेट नेम था लोहा सिंह, ध्यान रखिएगा। 146, बिहार के किस शहर में दूरदर्शन का प्रथम केंद्र स्थापित हुआ था? तो दूरदर्शन का प्रथम केंद्र जो है ये मुजफ्फरपुर में स्थापित हुआ था, डी करेक्ट हो जाएगा। एक सौ सैंतालीस, बिहार में 23 अप्रैल को कुंवर सिंह दिवस मनाने का कारण क्या है? तो ये मनाने का जो मेन रीज़न है वो है इसे कुंवर सिंह ने अंग्रेजों पर सबसे महत्वपूर्ण विजय प्राप्त की थी, इसलिए मनाया जाता है। सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए 148, किस सूफी सिलसिले को बिहार में सर्वाधिक लोकप्रिय लोकप्रियता प्राप्त थी? सबसे ज़्यादा जो लोकप्रिय सूफी सिलसिला था बिहार में उसकी बात कर लें तो वो था देखिए फिरदौसी। सी करेक्ट हमारा हो जाएगा। एक सौ उनचास देखते हैं हम लोग क्या बोल रहा है। देखिए तिरपनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आई एफ एफ आई में Indian film personality of the year 2022 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मान मिला है देखिए चिरंजीवी को, ये साउथ के सुपरस्टार है, बी करेक्ट हो जाएगा। हमारा आज का आखिरी सवाल सेट नंबर दो से क्वेश्चन नंबर 150, किस फोरम ने गरीब देशों का समर्थन करने के लिए नुकसान और क्षति कोष लॉन्च किया है? ये लॉन्च किया है देखिए सी ओ पी ट्वेंटी सेवन ने, यानी कोप ट्वेंटी सेवन, राइट। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का सेट नंबर टू। कमेंट करके अपने स्कोर हमारे साथ जरूर शेयर करिएगा। And if you like the video then please do like the video and share the video also. And if you don't still subscribe our channel then do subscribe also. Till then take care, bye bye and God bless you all.